नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BNK ELECTRICAL में। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ इसको लास्ट तक जरूर देखें। अगर आप कोविड में मेंटेनेंस से रिलेटेड, इलेक्ट्रीशियन से रिलेटेड आपको जो भी दिक्कतें आ रही होंगी उसका भी मैं आपको सोल्यूशन बता दूंगा। और अगर आप इलेक्ट्रीशियन हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, तो प्लीज़ इसको स्किप ना करें, आपका नुकसान होगा। आगे इस वीडियो में बने रहें। तो दोस्तों मैं स्टार्ट करता हूँ सबसे पहले उन चीज़ों से जो कि हम फेस करते आ रहे हैं कि जैसा आपको पता है कि कोविड के अंदर हम जब भी किसी तरह के हमारे घर में इलेक्ट्रीशियन नहीं बुला पा रहे हैं, या फिर आप जानते हैं दुकानें बंद हैं, इलेक्ट्रीशियन नहीं बैठ पा रहे हैं, कहीं हम जिनको जानते हैं वो भी नहीं आ पा रहे हैं, तो उस बीच में हम क्या करें, हमारे लिए काफ़ी सारी दुविधाएं हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैं उन चीज़ों से रिलेटेड एक बात आपसे कहना चाहता हूँ कि आप अगर खुद इलेक्ट्रीशियन हैं तो आपको आपके शहर में जहाँ भी आप जॉब करते हैं, जहाँ भी आप काम करते हैं, जहाँ भी आपका एरिया है, उस एरिया में एक आप ऐसा खुद का फर्म बनाइए जिसमें आप लोगों को कम से कम पैसे में आप उनको सर्विस प्रोवाइड करवा सकें, आप इलेक्ट्रीशियनों की व्यवस्था कर सकें, आपके पास खुद की एक टीम हो कि अगर उस एरिया में किस तरह की कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप आसानी से चल जाए और उनकी प्रॉब्लम कम से कम पैसे में आप उनका सोल्व कर दें। दोस्तों आपको पता है कुछ इलेक्ट्रीशियन मैंने मार्केट में ऐसे भी देखे हैं जो कि या तो उस चीज़ का पैसा ही उनको पता नहीं क्या लेना है और कस्टमर को बेवजह ही परेशान करते हैं और बहुत ज़्यादा पैसा ले लेते हैं, ठीक है। और कुछ जगह उनको ये भी नहीं पता कि ये चीज़ मैं कर रहा हूँ ये सही है कि नहीं है, फिर भी कर देते हैं और उससे कस्टमर बाद में बहुत परेशान होता है। तो एक कुशल कारीगर भी इसके अंदर होना बहुत ज़रूरी है आपका। अगर आप कम काम जानते हैं तो आप अपने किसी हेड मिस्त्री या हेड इलेक्ट्रिशियन के साथ रह के आप उस चीज़ को सीखिए और आपको काम आता है तब तो कोई बात है ही नहीं। तो आप सबसे पहले एक चीज़ करेंगे, आज मैं कोटा राजस्थान से हूँ तो मैं अपने शहरवासियों से भी कहना चाहता हूँ कि अगर आपको इलेक्ट्रिशियन की ज़रूरत है या आप इलेक्ट्रिशियन घर पे बुलाना चाहते हैं लेकिन इस कोविड की वजह से आप नहीं बुला पा रहे हैं, आपको कोई दिक्कत आ रही है या प्रशासन का जो भी है प्रेशर, लेकिन आपके घर में लाइट चल गई तो आप उस केस में क्या कर सकते हो। तो दोस्तों हम लोगों को आना जाना अलाउ है, हम लोग अपने हिसाब से पास बनवा के किसी भी काम को करने जा सकते हैं। हमें बस आपके कॉल का इंतज़ार है। आप जिस एरिया में भी रहते हैं हम आपके कॉल पे आएंगे। वहाँ पे हमारा एक मिनिमम चार्ज जो होगा वो आपसे लिया जाएगा और आपके पार्ट्स जो भी चेंज होते हैं दोस्तों, आपको जैसे पता है कि अभी दुकानें नहीं खुल रही है तो हम आपको पार्ट्स वगैरह भी ला के देंगे और वो भी कम से कम दामों में, वो भी होलसेल रेट मान लीजिए आप। तो इन सब के लिए अगर आप कोटा से हैं, आप कोटा राजस्थान में रहते हैं तो आप नीचे दिए हुए लिंक पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं और मेरे कॉन्टैक्ट नंबर हैं उसके अंदर मेरी कंपनी के, आप उस पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। आपको पूरी जानकारी हमारे द्वारा कॉल करके दे दी जाएगी क्या क्या सिस्टम है और कैसे कैसे काम करता है। लेकिन दोस्तों अगर आप इलेक्ट्रीशियन हैं और आप ये वीडियो इंडिया के किसी भी कोने में बैठ के देख रहे हैं तो मेरी एक चीज़ को ज़रूर गौर फरमाइएगा, बहुत ज़्यादा गौर कीजिएगा कि अभी कोविड के टाइम पे कहीं पे भी मेंटेनेंस के लिए दिक्कत आ रही है, तो एक इलेक्ट्रिसिटी, अब घर में हैं आप तो इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इलेक्ट्रिसिटी के लिए आपको जब प्रॉब्लम आ रही है तो आप इलेक्ट्रिशियन नहीं बुला पा रहे हैं कोविड की वजह से, आपको पता नहीं सामने वाला बंदा आएगा कैसा है कैसा नहीं है, क्या है क्या नहीं है, सेफ्टी कैसी है कैसे नहीं है। लेकिन हमारे जो बंदे हैं दोस्तों, जो वो जाएंगे आपके घर पे पूरी तरह सैनिटाइज होके जाएंगे, अपने औजारों को सैनिटाइज करके लेके जाएंगे, प्लस आपके भी ख्याल रखेंगे जब तक वो आपके घर पे पहुंचेंगे, वहाँ से आपका घर से रिटर्न आने तक ना तो वो मास्क हटाते हैं ना किसी तरह की कोई दिक्कत आएगी आपको, और आपकी किसी भी फालतू चीज़ों का हाथ भी नहीं लगाते हैं, सेफ्टी से जाते हैं और सेफ्टी से आते हैं। और इसमें आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि आपको जब भी आप इस तरह के इलेक्ट्रिशियन बुलाएं तो उनका एक खुद की वैल्यू होनी चाहिए। आज मेरी खुद की वैल्यू है दोस्तों, मेरा BNK ELECTRICAL के नाम से आप जानते हैं, मेरा ये एक यूट्यूब चैनल भी है, मेरी एक फर्म भी है। अगर आप मेरे बारे में और जानना चाहते हैं तो मुझे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक भी मेरे अबाउट सेक्शन में है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने एरिया में इलेक्ट्रिशियन को बुला सकते हैं। आप कस्टमर हैं तो आपके लिए भी है, अगर आप इलेक्ट्रिशियन हैं तो आपके लिए भी है ये सुझाव मेरा कि आप अपने एरिया में, अगर आप इलेक्ट्रिशियन हैं तो आप अपने एरिया में कम से कम फीस में लोगों की हेल्प कीजिए, थोड़ा ये मदद ही समझ लीजिए, और एक मिनिमम चार्ज में आपका जो भी बनता है उस हिसाब से आप जाइए। अगर आपका पार्ट चेंज करना है तो उसका ही पैसे लीजिए, अनाप शनाप पैसे कस्टमर से ना मांगिए, जिससे क्या होता है कि इस फील्ड की छवि ख़राब नहीं होएगी। कल के दिन कोई दूसरा इलेक्ट्रिशियन जाता है और उस चीज़ के कम पैसे ले लेता है तो वो आपको फिर कभी नहीं बुलाएगा। तो आप इन चीज़ों का ध्यान रखें, और आपको लगता है ये मेहनत मैंने की है, इसका वाजिब इतना बनता है तो आप वो लीजिए, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन आप कस्टमर को कभी परेशान ना करें अगर आप इलेक्ट्रिशियन हैं तो। ओके दोस्तों, तो इस तरह से आप अपने क्षेत्र में, अपने एरिया में एक इलेक्ट्रिशियन कंपनी बना सकते हैं इस तरह की, जो कि सर्विस प्रोवाइड करवाए मेंटेनेंस में। आप जानते हैं अर्बन क्लैप का आपने नाम सुना होगा, हालांकि मैं किसी कंपनी का नाम नहीं लेना चाहता था यहाँ पे, लेकिन वो कंपनी क्या करती है दोस्तों, अनाप शनाप पैसा लूटती है कस्टमरों को, उनको पता नहीं है, वो लोग ऑनलाइन बुला लेते हैं, बस कंपनी के बंदे हैं, बस इस वजह से बस वो एक ट्रस्टेबल कंपनी हो गई है लोगों की नज़र में। तो आप अपने क्षेत्र में भी अपनी खुद की कंपनी बना के इस तरह से काम कर सकते हैं, और आप वहाँ के लोकल रहेंगे, आप सर्विस अच्छे से दे सकते हैं दोस्तों। तो इस चीज़ का मेरा मोटिव था बताना आपको कि आप इन चीज़ों को लेकर अपना एक तरह से स्टार्टअप भी कर सकते हैं। अगर आप लाइट का काम करते हैं और आपको काम नहीं मिल रहा तो इस तरह से आपको काम भी ज़्यादा से ज़्यादा मिलेगा। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा जब काम मिलेगा आपको तो आपकी फ़ीस भी आप मिनिमम कर दीजिए, जैसा कि अभी मैंने कर रखा है दोस्तों। मैं कोटा हमारा जो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के अंदर अभी काम चल रहा है पूरे कोटा में, अगर आप कोटा के हैं तो आप जानते ही हैं हर जगह चल रहा है दोस्तों। तो आप भी स्मार्ट सिटी के तहत स्मार्ट बनिए और स्मार्ट काम से जुड़िए। कल के दिन अगर आपको इलेक्ट्रिशियन की जरूरत हो तो आपके पास एक नंबर होना चाहिए और उस पर कॉल आना चाहिए, और 2 घंटे के अंदर आपका इलेक्ट्रिशियन आपके घर पर होना चाहिए, और बेकायदा बेसेफ्टी से, और आपको पूरा ट्रस्ट हो उस कंपनी पे। तो इस तरह की कंपनी है दोस्तों हमारी भी BNK ELECTRICAL। और उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको ये मेरा सुझाव काफ़ी पसंद आया होगा, और पसंद आया हो तो एक बार लाइक ज़रूर कर दें वीडियो को, और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आने वाली वीडियो में आपके लिए इसी तरह से लेके आऊँगा। और जो भी मेरे कोटा के जो भी मेरे कोटा शहर के वासी हैं वो मुझे चाहे तो मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए फ़ोन नंबर पे कॉल कर सकते हैं और बाकी की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि आपको किस तरह से इलेक्ट्रिशियन प्रोवाइड हो जाएगा घर बैठे और वो भी सेफ्टी से। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।